नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Sahitya Jyoti में। आज के इस वीडियो में हम लोग मैथिलीशरण गुप्त जी द्वारा रचित भारत माता का मंदिर नामक कविता के प्रश्न उत्तर को देखेंगे। इससे पहले वाली वीडियो में हम लोगों ने इसी पाठ की व्याख्या को देखा था, उस पर चर्चा किया था। तो यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो अवश्य देख लें, उसका लिंक मैं इस वीडियो के साथ दे दूंगी। और आइए अब हम इस पाठ के प्रश्न उत्तर को शुरू करते हैं। तो सर्वप्रथम हम इस पाठ से संबंधित कुछ बहुविकल्पी प्रश्नों को देखेंगे। देखिए, प्रश्न दिया हुआ है, उसके साथ चार विकल्प दिए गए हैं। उन चार विकल्प में से जो सही विकल्प है उसे हमें खोजकर सही का निशान लगाना है। तो आइए पहले प्रश्न को देखते हैं। मैथिलीशरण गुप्त का जन्म कब हुआ था, यानी यहाँ पर हमें उनके जन्म के साल को बताना है। विकल्प देखते हैं। क सोलह सौ छियासी ईस्वी, ख सत्रह सौ छियासी ईस्वी में, ग अठारह सौ छियासी ईस्वी में और घ उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में। तो मैथिलीशरण गुप्त जी का जन्म अठारह सौ छियासी ईस्वी में हुआ था। ध्यान रखिएगा, मैथिलीशरण गुप्त जी का जन्म अठारह सौ छियासी ईस्वी चिरगांव जिला झांसी में हुआ था। ठीक है, दूसरे प्रश्न को देखते हैं। यह देखिए, दूसरा प्रश्न आपके सामने आ चुका है कि निम्नलिखित में से कौन सी रचना मैथिलीशरण गुप्त की नहीं है। ध्यान रखिएगा, यहाँ पर जो पूछा गया है वो है नहीं, कौन सी रचना नहीं है। तो देखिए, भारत भारती, साकेत, पंचवटी, ये तीनों ही रचनाएं मैथिलीशरण गुप्त जी की है। तो कौन सी रचना नहीं है? कामायनी। कामायनी किसकी रचना है? जयशंकर प्रसाद जी की। ध्यान रखिएगा, कामायनी जो है वो जयशंकर प्रसाद जी की रचना है। ठीक है, बाद बाकी इनमें से जो तीन विकल्प हैं, यानी कि भारत भारती, साकेत और पंचवटी, ये तीनों ही मैथिलीशरण गुप्त जी की रचना है। इसमें से पूछा गया है कि कौन सी रचना नहीं है। ठीक है, इसलिए इसका सही उत्तर ग है। ठीक है, तीसरे प्रश्न को देखते हैं। भारत माता के मंदिर में किसका संवाद होता है? ठीक है, तो हमारा पहला विकल्प है क्षमता का, दूसरा ममता का, तीसरा समता का और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो कविता की पहली लाइन ही है कि भारत माता का मंदिर यह समता का संवाद जहां। तो पहली ही लाइन में हमें पता चलता है कि भारत माता के मंदिर में किसका संवाद होता है? समता का। तो इसका सही उत्तर ग है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, इसका सही उत्तर ग है, समता का। चौथा प्रश्न, बुद्ध ने किस धर्म की स्थापना की थी? तो इससे आप सभी भली भांति परिचित है कि बुद्ध ने बौद्ध धर्म की स्थापना की थी। आगे के प्रश्नों को देखते हैं।
ईसा किस धर्म के संस्थापक थे? ईसा मसीह जी के बारे में बताया जा रहा है। पांचवा नंबर प्रश्न कि ईसा किस धर्म के संस्थापक थे? ईसा ईसाई धर्म के संस्थापक। ठीक, छठे प्रश्न को देखते हैं, विषाद का क्या अर्थ है? ठीक है, विषाद शब्द का क्या अर्थ होता है? तो इसके चार विकल्प देखिए, क खुशी, ख दुख, ग क्रोध और घ प्रेम। तो विषाद शब्द का सही अर्थ क्या है? दुख। ठीक है, तो इसका सही उत्तर है ख। ठीक, सातवें नंबर प्रश्न को देखते हैं, मिला सत्य का हमें पुजारी किसे कहा गया है? ठीक है, तो हमारा सातवां नंबर प्रश्न है कि मिला सत्य का हमें पुजारी किसे कहा गया है? तो इसके चार विकल्प देखते हैं, क महात्मा गांधी को, ख जवाहरलाल नेहरू को, ग अब्दुल कलाम को और घ लाल बहादुर शास्त्री को। तो सत्य और अहिंसा के पुजारी तो महात्मा गांधी जी को ही कहा जाता है। तो इसका सही उत्तर क्या है? क महात्मा गांधी। मिला सत्य का हमें पुजारी किसे कहा गया है? महात्मा गांधी। आठवें नंबर प्रश्न को देखते हैं, अजात शत्रु बनने के लिए क्या आवश्यक है? तो अजात शत्रु का शब्द का अर्थ क्या होता है, सबसे पहले हमें यह जानना होगा। अजात शत्रु शब्द का अर्थ होता है जिसका कोई शत्रु ना हो। ठीक है, तो अगर अजात शत्रु बनना है तो उसके लिए क्या आवश्यक है? क नंबर विकल्प देखिए, सभी शत्रुओं को मार देना या फिर सबके समक्ष नतमस्तक नतमस्तक होना, माफ कीजिएगा नतमस्तक होना। ठीक है, ग सदा खामोश रहना और घ सबको मित्र बना लेना। तो अजात शत्रु का अर्थ, अजात शत्रु बनने के लिए ये आप कभी नहीं कर सकते कि सभी शत्रुओं को मार दे, ये गलत है। अजात शत्रु बनने के लिए आपको क्या करना होगा? सबको अपना मित्र बना लेना होगा। तो फिर आज आप अजात शत्रु हो जाएंगे, जिसका कोई भी शत्रु नहीं है। ठीक, नौ नंबर प्रश्न देखते हैं, कोटि शब्द का क्या अर्थ है? ठीक है, नौ नंबर प्रश्न है, कोटि शब्द का क्या अर्थ है? तो कोटि शब्द का अर्थ है करोड़ों। ठीक, आइए अब हम इस पाठ से संबंधित जो लघुत्तरीय प्रश्न है उसे देखते हैं। पहला प्रश्न मैथिलीशरण गुप्त जी के बारे में कि मैथिलीशरण गुप्त का जन्म कब और कहाँ हुआ था? उत्तर देखिए, मैथिलीशरण गुप्त का जन्म सन अठारह सौ छियासी में उत्तर प्रदेश के जिला झांसी, ठीक है, यानी कि झांसी जिला के चिरगांव में हुआ था। ठीक है, आइए दूसरे प्रश्न को देखते हैं। मैथिलीशरण गुप्त के चार काव्य संग्रहों, ठीक है, चार काव्य संग्रहों के नाम लिखें। उत्तर देखिए, भारत भारती, पंचवटी, साकेत और द्वापर। ठीक है, आगे के तीसरे नंबर प्रश्न को देखते हैं। भारत माता का मंदिर किसे कहा गया है? उत्तर, भारत भूमि को भारत माता का मंदिर कहा गया है। ठीक है, देखिए बच्चों, ये लघुत्तरीय प्रश्न है, इसीलिए केवल एक पंक्ति में ही इसका उत्तर पूरा हो जा रहा है। चौथा प्रश्न, भारत में किस बात का भेदभाव नहीं है? उत्तर देखिए, भारत में जाति, धर्म, संप्रदाय का भेदभाव नहीं है। ठीक, पांचवा नंबर प्रश्न, तीर्थ किसे कहते हैं? उत्तर देखिए, पवित्र धार्मिक स्थलों को तीर्थ कहा जाता है, जिसे हम तीर्थ स्थान कहते हैं, वो है पवित्र धार्मिक स्थल जिसे हम तीर्थ कहते हैं। ठीक, छठे नंबर प्रश्न को देखिए, भारत के लोग किसके अनुयायी हैं? अनुयायी यानी मानने वाले, किसको फॉलो करने वाले हैं? तो भारत के लोग महात्मा गांधी, महात्मा गांधी जी की नीति सत्य और अहिंसा की थी और भारत के लोग भी सत्य और अहिंसा के नियम को मानते हैं, इसीलिए यहाँ पर कहा गया है कि भारत के लोग महात्मा गांधी के अनुयायी हैं। ठीक, सातवें नंबर प्रश्न को देखते हैं। कवि ने किसे सब तीर्थों का तीर्थ कहा है? किसे सब तीर्थों का तीर्थ कहा है? तो कवि ने पवित्र हृदय को, यानी हमारा जो हृदय है अगर वह पवित्र है तो उसी को कवि ने सब तीर्थों का तीर्थ कहा है। आठवां नंबर प्रश्न, कवि ने सत्य का पुजारी किसे कहा है? उत्तर देखिए, कवि ने महात्मा गांधी को सत्य का पुजारी कहा है। नौ नंबर प्रश्न, भाई भाई आपस में क्या बांटते हैं? भाई भाई, उत्तर देखते हैं हम लोग, भाई भाई आपस में सुख और दुख बांटते हैं। ठीक है, आइए अब इस पाठ से संबंधित जो हमारे बोधमूलक प्रश्न है उसे देखते हैं। तो पहला प्रश्न, भारत माता का मंदिर कविता में रचनाकार ने भारतीयों से क्या क्या अपेक्षा की है या भारतीयों से क्या अपेक्षा की है, यानी कि क्या आशा की है? उत्तर देखिए, भारत माता का मंदिर कविता में रचनाकार भारतीयों से यह अपेक्षा रखते हैं कि भारत के लोग समस्त भेदभाव, हिंसा, द्वेष और स्वार्थ की आहुति जलाकर, यानी कि अपने भीतर जो भेदभाव, हिंसा, द्वेष या स्वार्थ की भावना है उसको खत्म करके प्रेम, सत्य, न्याय और अहिंसा की राह पर चले। कवि चाहते हैं कि सभी धर्मों के बीच समन्वय, यानी कि आपसी मेलजोल, समानता, मानव की प्रतिष्ठा, यानी सभी एक दूसरे को महत्व दें, आदर दें, सबके सुख दुख में भागीदारी जैसे उच्च गुणों का विकास हो।
तो कवि भारतीयों से इसी चीज की अपेक्षा करते हैं कि सभी आपस में मिलजुल कर प्रेम के साथ रहें। दूसरे नंबर प्रश्न को देखते हैं, भारत माता के मंदिर की क्या विशेषता है? उत्तर देखिए, भारत माता का मंदिर सम, समता और समन्वय की भावना से ओतप्रोत है। यहाँ पर सभी समान हैं। यहाँ सभी जाति, धर्म, संप्रदाय और संस्कृति को समान दृष्टि से देखा जाता है। यहाँ जो व्यक्ति आता है उसका मुक्त हृदय से, मुक्त हृदय से यानी खुले हृदय से स्वागत होता है। कहा जा सकता है कि भारत माता के मंदिर में सबको उच्च सम्मान और विकास करने का समान अवसर प्राप्त होता है। सभी को अवसर मिलता है कि वह अपने गुणों के अनुसार अपना विकास कर सके। आइए तीसरे नंबर प्रश्न को देखते हैं। यह पंक्ति है, देखिए यह एक पंक्ति दी गई है कि भिन्न भिन्न भव संस्कृतियों के गुण गौरव का ज्ञान यहाँ के माध्यम से कवि क्या संदेश देने की कोशिश की गई है, के माध्यम से क्या संदेश देने की कोशिश की गई है। उत्तर देखिए, भारत भूमि समन्वित संस्कृति का उत्तम उदाहरण है। समन्वित संस्कृति का मतलब सभी धर्मों, संप्रदायों, लोगों का यहाँ पर हमें मेलजोल देखने को मिलता है। यहाँ विश्व की लगभग सभी संस्कृतियों को उन्मुक्त भाव से यानी कि खुले मन से फलने फूलने और विकसित होने का अवसर प्राप्त हुआ है। मौका मिला है कि यहाँ पर सभी धर्म, सभी संस्कृति के लोग अपने धर्म, अपनी संस्कृति का विकास कर सके, आराम से आगे बढ़ सके। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन, बौद्ध सभी धर्मों ने इस धरती पर अपनी सामंजस्य बनाकर अपना विकास और विस्तार किया है। तो अभी ये जो पंक्ति बोल रहे हैं कि भिन्न भिन्न भव संस्कृतियों के गुण गौरव का ज्ञान यहाँ, इसका सीधा अर्थ है कि यहाँ पर सभी संस्कृति, सभी धर्म के लोग आपसी सामंजस्य को बनाते हुए अपना विकास और विस्तार करते हैं। चौथे नंबर प्रश्न को देखते हैं। यहाँ पर भी एक पंक्ति दी गई है कि एक साथ मिल बैठ बांट लो अपना हर्ष विषाद यहाँ, इस पंक्ति का भाव स्पष्ट करना है। ठीक है, तो उत्तर देखते हैं। मैथिलीशरण गुप्त की मान्यता है कि भारत में अनेक धर्म, जाति, समुदाय, भाषा और संस्कृति के मानने वाले लोगों का मानने वालों का एक साथ विकास हुआ है। इतनी विविधताओं के बावजूद सभी एक साथ प्रेम और सौहार्द के साथ रहते हैं। यानी हमारे देश में सभी धर्म जाति के लोग आपसी प्रेम के साथ मिलजुल कर रहते हैं। अतः कवि भारत में एक साथ रहने वाले सभी लोगों को भारत माता की संतान मानते हैं। इस नाते सब में आपस में भाई भाई का रिश्ता है। इस प्रकार उन्हें एक दूसरे के सुख दुख में शामिल होकर और एक दूसरे के हर्ष विषाद यानी कि सुख दुख को बांटकर मानवीय एकता और प्रेम का उच्च आदर्श प्रस्तुत करना चाहिए। इस पंक्ति से कवि ने यही बतलाया है।
आइए आगे हम भाषा बोध को देखते हैं। ठीक है, भाषा बोध यहाँ पर दिया गया है, भाषा बोध को हम समझने का प्रयास करते हैं। तो पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित समोन्नचारित, समोन्नचारित शब्द का अर्थ क्या होता है? जिस ऐसे शब्द जिनका उच्चारण लगभग एक समान है पर उनके अर्थ में अंतर पाया जाता है। यानी जब आप उनको उच्चारण कीजिएगा, उन शब्दों को जब आप उच्चारण कीजिएगा तो उच्चारण करने में वो एक समान लगेंगे, ठीक है, लगेंगे, एक समान लगेंगे, परंतु उनका अर्थ जो होता है वो अलग अलग होता है। तो यहाँ पर कुछ शब्द दिए गए हैं जो उच्चारण करने में एक समान है परंतु उनका अर्थ अलग अलग है, तो हमें उनका अंतर बताना है। तो सबसे पहला शब्द है प्रसाद, ठीक है, प्रासाद। इस शब्द का अर्थ होता है राजमहल, राजमहल। और दूसरा शब्द है प्रसाद, प्रसाद का अर्थ होता है आशीर्वाद, ठीक है। दूसरा शब्द है बाट, बाट जोहना। मैं उस मैं तो उस मैं उस परीक्षा के परिणाम का परिणाम की बाट जोह रही थी, यानी कि मैं इंतजार कर रही थी, ठीक है। ये जो शब्द है बाट का अर्थ है इंतजार, ठीक है। दूसरा शब्द है बाट, इसका अर्थ है बांटना, ठीक है, यानी कि विभाजन, ठीक है, किसी चीज को भाग भाग में बांट देना। दूसरा जो शब्द है यहाँ पर देखिए बैर, बेर। इस बेर का अर्थ होता है एक प्रकार का फल जो कि अभी आप देखेंगे सरस्वती पूजा के टाइम पे खाने को मिलता है, ठीक है, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट होता है, ठीक है, तो एक प्रकार का फल। दूसरा शब्द है बैर, तो बैर भाव जिसे हम कहते हैं, इसका अर्थ क्या है? शत्रुता या शत्रुता या दुश्मनी, ठीक है। इसके बाद का शब्द है भव, भव यानी होता है संसार, भव सागर जिसे हम कहते हैं, ठीक है, संसार। और उसके बाद भाव, भाव यानी मनोभाव यानी मन की स्थिति, ठीक है, मनोभाव या इसे आप विकार भी कह सकते हैं, ठीक है। आइए आगे देखते हैं। देखिए आगे क्या कहा गया है, संज्ञा शब्दों में एक, ठीक है, संज्ञा शब्दों में एक, इत अथवा ई प्रत्यय लगाकर उन्हें विशेषण बनाया जाता है, ठीक है। तो जैसे अर्थ प्लस इक क्या बना? आर्थिक। ठीक है, इसी तरीके से विकास के साथ इत प्रत्यय लगाकर क्या बना है? विकसित। इसी तरीके से जापान के साथ ई प्रत्यय लगा क्या बना है? जापानी। ठीक है, तो यहाँ पर संज्ञा शब्दों के साथ इक, इत और इत प्रत्यय लगाकर विशेषण बनाया गया है। और हमें भी यहाँ पर देखिए निम्नलिखित शब्दों के विशेषण बनाइए इन्हीं प्रत्यय को लगाकर, यानी कि इत, कौन कौन से प्रत्यय? इत, इक और ई प्रत्यय लगा के शब्द बनाने हैं, विशेषण बनाने हैं। तो चलिए, सबसे पहला शब्द हमारा है धर्म। धर्म में एक प्रत्यय लगकर क्या बन जाएगा? धार्मिक। ठीक है, धार्मिक। इसी तरीके से संप्रदाय से क्या बनेगा? सांप्रदायिक। एक प्रत्यय लगेगा, संप्रदाय से क्या बनेगा? सांप्रदायिक, सांप्रदायिक। ठीक है, प्रदायिक। ओके, के बाद का शब्द है हर्ष। हर्ष से बनेगा हर्षित। क्या बनेगा? हर्षित। ठीक है, प्रेम से प्रेमी, प्रेम शब्द से बनेगा प्रेमी। और उसके बाद का आखिरी हमारा शब्द क्या है? उन्माद। उन्माद से विशेषण शब्द क्या बनेगा? उन्मादी। ठीक है, ये सारे संज्ञा शब्द हैं। ठीक है, और इसमें प्रत्यय लगाकर इनको विशेषण बना दिया गया है। ठीक है, धर्म से धार्मिक, संप्रदाय से सांप्रदायिक, हर्ष से हर्षित, प्रेम से प्रेमी, उन्माद से उन्मादी। ठीक है, तो यहाँ पर इस पाठ का जो प्रश्न उत्तर है वो समाप्त होता है। आशा है कि यह वीडियो आपके लिए अवश्य ही उपयोगी होगी। यदि यह वीडियो आपके लिए उपयोगी हो तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। इसी के साथ धन्यवाद।